बबीता एक विधवा महिला थी और उसकी एक प्यारी बेटी पिंकी थी। पिंकी के पिता विजय का दो साल पहले अचानक निधन हो गया था। विजय ने अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए काफ़ी कर्ज लिया था ताकि वह अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सके। लेकिन उनकी असामयिक मृत्यु के बाद बबीता और पिंकी पर घर चलाने के साथ साथ उस कर्ज को चुकाने का भारी बोझ आ गया। बबीता, बेटी, अब क्या होगा? हम कैसे कर्जा चुकाएंगे और अपना पेट कैसे पालेंगे? पिंकी, माँ, तुम चिंता मत करो। मैंने एमबीए किया है, मुझे किसी कंपनी में नौकरी मिल जाएगी और फिर हम बैंक से लोन लेकर सारा कर्ज चुका देंगे। पिंकी दिन रात नौकरी ढूंढती रही, लेकिन उसे कहीं भी नौकरी नहीं मिली। एक दिन जब वह घर लौटी तो उसने देखा कि एक आदमी उसकी माँ से लड़ रहा था। पिंकी को देखते ही वह आदमी घर से बाहर चला गया। पिंकी, माँ, ये कौन था और तुमसे क्या कह रहा था? बबीता बोली, बेटी, यही आदमी है जिससे तेरे पापा ने उधार लिया था। अब ये धमकी दे रहा है कि अगर हमने पैसे नहीं चुकाए तो ये हमारे मकान पर कब्जा कर लेगा। पिंकी बोली, माँ, तुम चिंता मत करो, हम अब नौकरी के भरोसे नहीं बैठ सकते। मैंने काफ़ी कोशिश की, लेकिन नौकरी नहीं मिली। अब मैंने बिजनेस करने का सोचा है। बबीता बोली, बेटी, जब खाने के लिए भी पैसे नहीं हैं, तो बिना पैसों के बिजनेस कैसे करोगी? पिंकी बोली, माँ, तुम बस मुझ पर भरोसा रखो, सब हो जाएगा, बस एक बार मुझे करने दो। अगले दिन पिंकी दोपहर में एक हाथ ठेला लेकर घर आई। बबीता बोली, ये क्या है? इसे क्यों लाई? पिंकी बोली, माँ, इसी ठेले से हम अपना बिजनेस शुरू करेंगे। बबीता बोली, लेकिन तुम करोगी क्या? पिंकी बोली, माँ, तुम्हें तो पता है कि मुझे कुकिंग का कितना शौक है। मैंने एमबीए भी किया है, तो बिजनेस की समझ भी है। हम दोनों मिलकर टिक्की और चाट का ठेला लगाएंगे। मैंने एक दुकान वाले से बात की है, जो पापा को अच्छे से जानता था। वो हमें एक महीने के लिए सामान उधार देगा, बाद में हम उसे पैसे चुका देंगे। बबीता बोली, मैंने और तेरे पापा ने तुझे इसी दिन के लिए पढ़ाया था कि तू बाजार में ठेली लगाए। समाज में हमारी इज्जत धूल में मिल जाएगी। ये सब बंद कर और कोई छोटी मोटी नौकरी कर ले। मैं यह नहीं करने दूंगी। पिंकी बोली, माँ, मेरी पढ़ाई बेकार नहीं जाएगी। उसी पढ़ाई के दम पर मैं एक बिजनेस खड़ा करूंगी और दूसरों को नौकरी दूंगी।
मुझे बस एक साल ये करने दो, अगर यह नहीं चला तो मैं नौकरी कर लूंगी। बबीता बोली, नहीं, मैं तुझे ये सब नहीं करने दूंगी। पिंकी बोली, माँ, मुझ पर भरोसा करो, आपको पापा की कसम है। आखिरकार बबीता मान गई और एक शर्त रखी कि अगर एक साल बाद बिजनेस नहीं चला तो पिंकी को नौकरी करनी पड़ेगी। अगले दिन से बबीता और पिंकी ने मिलकर टिक्की बेचने का काम शुरू किया। संघर्ष की शुरुआत। पहले दिन बहुत कम टिक्की बिकी और काफ़ी सामान खराब होकर फेंकना पड़ा। अगले दिन भी ज़्यादा कमाई नहीं हुई। बबीता बोली, मैंने पहले ही कहा था कि यह नहीं चलेगा। पिंकी बोली, माँ, देखती जाओ, मैं कुछ नया करके दिखाऊंगी। अगले दिन पिंकी ने ठेले पर एक बड़ा बैनर लगवाया जिस पर लिखा था, एमबीए टिक्की वाली, एक टिक्की के साथ एक फ्री। बबीता बोली, अरे, इससे तो बहुत नुकसान हो जाएगा। पिंकी बोली, नहीं माँ, ये बिजनेस का एक तरीका है। पहले हम लोगों को फ्री देंगे, जिससे वे हमारे स्वाद को पसंद करेंगे। बाद में ये स्कीम बंद कर देंगे और तब तक लोग हमारे ग्राहक बन जाएंगे। वैसे भी जो सामान बचता है वो फेंक ही देते हैं। कुछ दिनों के भीतर पिंकी की टिक्कियां मशहूर हो गईं। लोग फ्री वाली स्कीम के बाद भी उसकी टिक्कियों के दीवाने हो गए और रोज़ ठेले पर लाइन लगने लगी। मुसीबत का सामना। एक दिन जब बबीता और पिंकी टिक्कियां बना रही थीं, वही आदमी फिर से आ धमका। आदमी बोला, तुम यहाँ मजे से दुकान चला रही हो और मेरे पैसे देने का नाम नहीं ले रही हो। बबीता बोली, आप नाराज मत होइए, हम धीरे धीरे पैसे इकट्ठे कर रहे हैं और जल्द ही आपका कर्ज चुका देंगे। थोड़ा समय दीजिए। आदमी बोला, कल तक मेरे पैसे नहीं मिले तो मैं ठेला फेंक दूंगा। तभी एक नौजवान लड़का सुनील वहां आया और बोला, सुनील, मान जी, ये आदमी आपको क्यों परेशान कर रहा है? आदमी बोला, तुझे क्या मतलब, चल भाग यहाँ से। सुनील बोला, मान जी, क्या बात है? बबीता ने सुनील को सारी बात बताई। सुनील बोला, देखो, कल तक पैसे तैयार रहेंगे। इसके बाद अगर तुमने इन्हें फिर से तंग किया तो मैं तुम्हें पुलिस के हवाले करवा दूंगा।
आदमी ने धमकी दी, कल मेरे पैसे तैयार रखना, वरना अंजाम बुरा होगा। कहकर वह चला गया। बबीता चिंता में डूब गई। बबीता बोली, बेटा, कल कहाँ से पैसे आएंगे? सुनील बोला, माँ जी, चिंता मत करो, मैं आपके कर्ज का भुगतान करूंगा और इसके साथ ही मैं आपके बिजनेस में भी पैसा लगाऊंगा। राहुल ने सारा कर्ज चुका दिया और पिंकी के बिजनेस में भी पैसा लगाना शुरू कर दिया। उसकी मदद से पिंकी ने पूरे शहर में टिक्की की छोटी छोटी दुकानों की श्रृंखला शुरू कर दी। कुछ ही समय में उनका बिजनेस तेजी से बढ़ने लगा और उन्हें बहुत मुनाफा हुआ। नई शुरुआत। समय के साथ बबीता और पिंकी का बिजनेस बहुत सफल हो गया। सुनील की मदद से उन्होंने अपने सपने को साकार किया। एक दिन बबीता ने सुनील से बात की और उसे अपनी बेटी के लिए सबसे अच्छा जीवन साथी माना। जल्द ही बबीता ने सुनील और पिंकी की शादी करा दी। दोनों ने मिलकर अपने टिक्की बिजनेस को और भी ऊंचाइयों तक पहुंचाया और वे शहर के मशहूर उद्यमी बन गए। निष्कर्ष, ये कहानी हमें सिखाती है कि जीवन में कठिन परिस्थितियां कितनी भी बड़ी क्यों न हों, मेहनत, विश्वास और सही सोच से सब कुछ हासिल किया जा सकता है। पिंकी ने अपने पिता के कर्ज को चुकाने और समाज की बाधाओं के बावजूद सफलता हासिल की। उसने साबित कर दिया कि सही दृष्टिकोण से किसी भी सपने को साकार किया जा सकता है। हमें मालूम है कि यह कहानी आप सभी लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।